देखो, आज हम चैप्टर पढ़ेंगे कौन सा? पदार्थ की संरचना, ठीक है। तो पदार्थ क्या होता है, सबसे पहले मैटर की बात करेंगे। दुनिया की हर चीज़ पदार्थ है। दुनिया की हर एक चीज़ कुछ ना कुछ जगह घेरती है और इसमें कुछ ना कुछ भार होता है, ठीक। तो दुनिया की हर वह चीज़ जो जगह घेर ले और जिसमें वजन हो उसे हम पदार्थ कहेंगे, ठीक है। देखो कुर्सी हो गई तो कुर्सी कुछ ना कुछ जगह घेरेगी और कुर्सी में कुछ वजन होगा तो ये पदार्थ हो जाएगी, ठीक। मेरा फ़ोन है, मेरा फ़ोन कुछ ना कुछ जहाँ पे रखूँगा तो जगह घेरेगा और इसमें कुछ वजन होगा तो मेरा फ़ोन भी पदार्थ हो जाएगा, ठीक। तो पदार्थ आप समझ गए होगे, बस कर बंद हो जा, ठीक है। फिर इसके बाद हम बात करेंगे पदार्थों का वर्गीकरण। पदार्थ के बटे हुए हैं कई भागों में। देखो तो पहला होगा हमारा पदार्थ का भौतिक आधार, फिर होगा रासायनिक आधार। तो भौतिक आधार में हमारी देखो पदार्थ की कितनी अवस्थाएँ होती हैं। एक अवस्था होती है ठोस, एक होती है द्रव, एक होती है गैस, एक होती है प्लाज्मा। तो ये हमें सब एक एक करके पढ़नी है। तो देखो ठोस, जो ठोस होता है तो ठोस जिसका साइज फिक्स रहे, ठीक, जैसे पत्थर, लकड़ी, लोहा, इनका साइज हमेशा फिक्स रहता है तो इन्हें हम क्या बोलते हैं, ठोस, ठीक। अब द्रव क्या होता है, द्रव की बात करें तो द्रव वह होता है जैसे कि जो चीज़ बह जाए, जैसे दूध है ना, दूध बाल्टी में भरो और गिरा दो, मान लो बाल्टी वैसी करो तो गिरा दो तो दूध कैसा हो जाएगा, बह जाएगा। डीजल को बाल्टी में रखो, बाल्टी मतलब पलट दो तो डीजल कैसा हो, बह जाएगा, पानी बह जाएगा। तो द्रव जो चीज़ बह जाए वह द्रव कहलाती है, ठीक है। अब मैं गैस की बात करूँ तो जो उड़ जाए, उड़ कौन कौन सी चीज़ें जाएंगी, जैसे ऑक्सीजन है उड़ जाएगी, मीथेन है उड़ जाएगी, एलपीजी ये जो गैसें हैं ना वो भी उड़ जाएगी। तो ये जो उड़ जाती हैं ना, ये किसे, इन्हें हम क्या बोलेंगे, गैस। प्लाज्मा क्या होता है, प्ला लोहा को सत्तर डिग्री तक गर्म करेंगे तो वह प्लाज्मा बन जाएगा। जैसे लोहा जो होता है ना, लोहा को अगर सत्तर डिग्री गर्म करोगे ना, सत्तर डिग्री तक गर्म करोगे तो लोहा प्लाज्मा बन जाएगा। प्लाज्मा जानते हो कैसा, जैसे तुम्हारी मलगम निकलती है ना मुंह से, कफ, उसी की तरह, ठीक है, वैसे ही प्लाज्मा बन जाएगा, ठीक। तो वो याद रखना आप। तो जो हमने इनके सारे ठोस बता दिया, द्रव बता दिया, गैस बता दिया, प्लाज्मा बता दिया, अब आप कर लेना, ठीक है। और इसके आगे देखो है नहीं कुछ।